दोस्तों अगर आप एक बिगिनर हैं और आपके जीवन में आपके ड्राइविंग जीवन में पहली बार बारिस हो रहा है तो आप गाड़ी चलाएं तो एकडम सावधानी से चलाएं क्योंकि देखिए बारिस के मौसम में कहीं भी कभी भी कुछ भी हो सकता है तो आप एकदम सावधान रहें आपकी सेफटी आपके हाथ में होता है और आपके पैरो में होता है तो गाड़ी चलाएं तो एकदम सावधानी से चलाएं क्योंकि देखिए जब बारिस नहीं होता है उस समय लेफ्ट या राइट आपको लेना है तो आपके ओर्वियम में अच्छे से दिखाई देता है साइड मिरर में अच्छे से दिखाई देता है पीछे से जो गाड़ियां आती है वो अच्छे से दिख जाती है लेकिन बारिस के मौसम में ऐसा कुछ भी नहीं है आपको दिखाई नहीं देगा तो आप लाइन चेंज जादा ना करें देख सकते हो ये जो राइट का ओर्वियम है आपको इसमें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि बारिस की बूदे इस पर आ रही है और रुक रही है जिसके वज़े से पीछे का कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है अब देखिए सामने का दिखाई दे रहा है क्योंकि सामने वाइपर चल रहा है वाइपर चल रहा है इसके लिए दिखाई दे रहा है अगर वाइपर बंध हो जाए तो सामने भी कुछ दिखाई नहीं देगा और आप left का ओर्वियम देखो इसमें भी कुछ भी नहीं दिख रहा है तो कभी भी गाड़ी चलाते समय जल्दबाजी ना करें एकदम आराम से गाड़ी चलाएं गाड़ी के पीछे अपना गाड़ी रखें और थोड़ा सा डिल्टेंस रखें क्योंकि देखिए बारिस के मौसम में कुछ भी हो सकता है कहीं खड़ा आ सकता है अचानक या कहीं रोड़ पर पानी भरा हुआ है तो इसके लिए आप गाड़ी जब सावधानी से चलाएंगे सोच समझ कर चलाएंगे तो आपके साथ कोई भी घटना नहीं होगा आप एकदम आराम से अपने मंजिल तक पहुँच जाएंगे देखे दोस्तो गाड़ी चलाना आसान है लेकिन गाड़ी को समभाल कर चलाना मुश्किल होता है बहुत लोग गाड़ी चलाते हैं बहुत ही लाफरवाही के साथ चलाते हैं बारिस के मौसम में ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें देखे दोस्तो अपनी सेप्टी अपने हाथ में रहता है बरसात हो रहा है जादा हो रहा है तो गाड़ी एकदम समभाल कर चलाएं और एक बात मैं बताना चाता हूँ यह जो वाइपर का पानी होता है इससे आप अपने काज को बराबर साफ करते रहें और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करते रहें चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेगा जय हिन